नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Hola Translator एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं। जी हाँ गाइज, आप भी जानना चाहते हैं कि Hola Translator एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो गाइज आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको Hola Translator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से इंस्टॉल करके रखा है और गाइस यहाँ पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको Hola Translator एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको बैक आना है और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको 51 रिव्यू देखने को मिल जाती है, 3 प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है, 50 टी डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है और इस एप्लीकेशन को 4.2 स्टार मिले हुए हैं। इसके बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको इस एप्लीकेशन के अलग अलग फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको Hola Translator एप्लीकेशन को ओपन करना है। Hola Translator एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर Hola Translator एप्लीकेशन ओपन हो रही है। तो गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ट्रांसलेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जिस भी लैंग्वेज को जिस भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इंग्लिश का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारी लैंग्वेज देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप जिस भी लैंग्वेज को सेलेक्ट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप किस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग अलग लैंग्वेज देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप जिस भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैंने हिंदी लैंग्वेज को सेलेक्ट किया है तो गई जहाँ पर आप जिस भी लैंग्वेज को सेलेक्ट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद कहीं जहाँ पर आपको बैक आना है और कहीं जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इंटर टेक्स्ट हर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप जो भी टाइप करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ वेयर are you और गाइस यहाँ पर आपको ट्रांसलेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
ट्रांसलेट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रांसलेट हो रहा है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इंग्लिश में टाइप किया था वेयर are you और हिंदी में ट्रांसलेट हो चुका है आप कहाँ हैं। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप जिस भी सेंटेंस का ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस सेंटेंस का ट्रांसलेट कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ओसीआर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जिस भी सेंटेंस या जिस भी पैराग्राफ का ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस सेंटेंस या पैराग्राफ का फ़ोटो क्लिक करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्लीन अप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लीन अप स्टार्ट हो चुकी है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्लीन अप सक्सेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर होला एप्लीकेशन यहाँ पर क्लीन हो चुकी है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Hola Translator एप्लीकेशन को क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको बैक आना है और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Hola Translator एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें comment करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।